दो सालों से बिना छत के खड़ा विद्यालय भवन कभी भी खुल सकते हैं स्कूल। सरकार के बेहतर शिक्षा देने के दावों के सच देखना है तो बंसवाडा ग्राम पंचायत के करीरिया गांव में स्थित राजकीय प्राथमिक विद्यालय भवन अपनी बदहाली की कहानी खुद सुना रहा है। यह विद्यालय प्रशासनिक उदासीनता व लापरवाही का खामियाजा भुगत रहा है। नतीजा यह है कि बच्चों के भविष्य से खेला जा रहा है। ग्राम पंचायत व शिक्षा विभाग की लापरवाही के चलते विद्यालय भवन बिना छत के खड़ा है। दो वर्ष से निर्माण कार्य अधूरा पड़ा है। अनदेखी के चलते विद्यालय भवन की मरम्मत नहीं होने से अनहोनी घटना का अंदेशा बनने लगा है। कोरोना महामारी के चलते अभी विद्यालय बंद है, इसलिए छात्र छात्राएं पढ़ने नहीं आ रहे। सवाल यह है कि आएंगे तो कहाँ बैठेंगे। जानकारी के अनुसार विद्यालय में सैंतालीस छात्र छात्राओं का नामांकन है। विद्यालय भवन की मरम्मत का कार्य दो वर्ष पहले शुरू किया गया था, जो आज तक अधूरा पड़ा है। कमरों में पेड़ पौधे उग चुके हैं, फर्श खुद चुका है, जिससे जहरीले कीड़ों का डर रहता है। खिड़की व दरवाजों पर जंग लग चुका है। 2018 में विद्यालय भवन को नया रूप देने के लिए कार्य शुरू किया गया था। विद्यालय की छत से पानी टपकने लगा था, प्लास्टर गिरने लगा था। इसके चलते कमरों में पानी भर जाता था। लेकिन अब स्थिति यह हो चुकी है कि विद्यालय में आने जाने वाले अध्यापकों को नीम के पेड़ के नीचे बैठकर कार्य करना पड़ रहा है। हमेशा हादसे की आशंका बनी रहती है। विद्यालय प्रबंधन समिति ने ग्राम पंचायत को लिखित में अवगत करवाया, वहीं उच्च अधिकारियों को भी अवगत करवाया। इसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। विद्यालय भवन जर्जर होने से कभी भी ढह सकता है। शौचालय में गंदगी फैल रही है, इसको लेकर ग्रामीणों में डर है। ग्रामीण वार्ड पंच मोडूलाल गुजर, कुंज बिहारी बैरवा, जुगराज सत्यनारायण गुजर आदि ने बताया कि बारिश के दौरान विद्यालय में खड़े रहने की जगह भी नहीं है। केवल एक कमरा है जिसमें विद्यालय का रिकॉर्ड सामान रखे हुए हैं, इसका भी उपयोग किया जाता है। ग्रामीण बिरधीलाल दिनेश ने बताया कि विद्यालय में पानी का संकट है। परिसर में लगा हैंडपंप नाकारा हो चुका है। वर्तमान में पाइप जोड़कर दूसरी जगह से पानी लेना पड़ रहा है। काम के विद्यालय में पीने का पानी तक नहीं है। आखिरकार किसको कहें, कोई सुनने वाला भी नहीं है। जगदीश बैरवा, अध्यक्ष विद्यालय प्रबंध समिति ने बताया, करीरिया गांव के विद्यालय भवन का निर्माण दो वर्ष से अधूरा पड़ा है। यदि विद्यालय की तरफ ध्यान नहीं दिया गया तो यह ढह जाएगा। बंसवाड़ा के पीओ को भी अवगत करवा दिया है, लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है।
Popular Newsapp से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एवं बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।